1826 का वो समय था जब जर्मनी के एक वैज्ञानिक जॉर्ज साइमन ओम ने किसी भी चालक में प्रभावित होने वाली धारा, विद्युत धारा, इलेक्ट्रिक करंट और उनके दोनों सिरों के बीच विभवांतर के संबंध में एक नियम का प्रतिपादन कर दिया, जिसे हम लोग ओम के नियम के नाम से जानते हैं। ठीक है, कोई भी चालक है, कोई भी वायर है, इसके दोनों सिरों के बीच, इसके साथ इसमें जो इलेक्ट्रिक करंट का फ्लो होता है, इलेक्ट्रिक करंट जो बहता है, उसके और दोनों सिरों के बीच विभवांतर के संबंध में एक नियम बनाया, एक नियम दिया, जिसे हम लोग ओम के नियम से जानते हैं। और ये प्रश्न बिहार बोर्ड और सीबीएसई बोर्ड के मैट्रिक के एग्जाम में प्रत्येक वर्ष पूछे जाते हैं। तो मैंने सोचा क्यों नहीं एक ऐसी वीडियो बनाई जाए जो बच्चों को एग्जाम में आए और उसे 5 मार्क्स दिला दे, 5 मार्क्स दिला दे। चलिए भी दोस्तों, अगर आपको ओम का नियम समझना है तो मेरे वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा और आपको 5 मार्क्स की प्राप्ति हो जाएगी। स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। तो आइए दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel Akmal Hussain official पर। जैसा कि मैंने आपको बताया, हम लोग जानेंगे आज ओम के नियम के बारे में और जानेंगे आज ओम के नियम को किस तरह हम लोग डिफाइन करते हैं। तो ओम का नियम क्या है? सन 1826 में जर्मन वैज्ञानिक सर जॉन साइमन ने क्या किया, किसी चालक के सिरों के बीच के विभवांतर तथा उसमें प्रभावित होने वाली धारा के संबंध को एक नियम के द्वारा व्यक्त किया, उसके संबंध में एक नियम का प्रतिपादन किया, जिसे हम लोग उसी के सम्मान में, ओम साहब के नाम के सम्मान में ही ओम का नियम कहते हैं। वो नियम है क्या? तो यदि किसी चालक के ताप में परिवर्तन नहीं हो, भाई ये चालक क्या क्या होता है? चालक का मतलब हुआ जिसमें करंट चलेगा, जिसमें गर्मी चलेगी, जिसमें उष्मा एक स्थान दूसरे स्थान तक जाएगी, वही है चालक। तार आपका, वायर आपका क्या है? चालक है। छड़ आपका क्या है? चालक है। लोहा आपका क्या है? चालक है। चांदी आपका क्या है? चालक है। इसका ये मतलब हुआ जिसमें गर्मी क्या करे, आसपास करे, इधर यहाँ एक छोर से दूसरे छोर तक जाए। इस तरह आपका ये भी एक चालक है। मैं एक वायर का एक टुकड़ा ले लिया हूं आपको दिखाने के लिए एग्जाम्पल के तौर पे, इसमें भी क्या करंट पास करेगा, इसे हम लोग स्विच अगर जोड़ते तो करंट पास करेगा। उन्होंने कहा कि ये चालक जो है, ये वायर जो है, इसमें क्या होगा, अगर इसमें करंट जोड़ा जाए इसमें फ्लो होने वाला जो भी धारा होगा, इन दोनों सिरों के बीच, दोनों किनारों के बीच का विभवांतर जो होगा उसका समानुपाती होगा। कब? जब इस चालक का टेम्परेचर में कोई बदलाव नहीं हो, यानी नियत ताप पर, नियत टेम्परेचर पर, एट कांस्टेंट टेम्परेचर पर। कहता है यदि किसी चालक के ताप में परिवर्तन ना हो, यदि किसी चालक के ताप में परिवर्तन ना हो, चेंजिंग ना आए, तो उसमें होने वाली, उसमें प्रभावित होने वाली विद्युत धारा जो होगी उनके दोनों सिरों के बीच विभवांतर के समानुपाती होता है। क्या बोला?
At constant temperature, the following electric current is directly proportional to the potential difference between them। ठीक है, ये क्या है, उन्होंने क्या कहा कि I जो होगा समानुपाती होगा V का। I मतलब हो गया आपका विद्युत धारा, V मतलब हो गया आपका विभवांतर, यानी विद्युत धारा के समानुपाती विभवांतर होगा। ये समानुपाती क्या है मेरे भाई? समानुपाती का ये मतलब होता है अगर आपका I का वैल्यू बढ़े तो V का वैल्यू बढ़ेगा, अगर आपका I का वैल्यू घटेगा तो V का वैल्यू भी क्या होगा, घटेगा। यानी ये क्या हो गया, समानुपाती का मतलब हो गया खाना कम खाओगे तो कम मोटाओगे, खाना ज्यादा खाओगे ज्यादा मोटा हो जाओगे। ठीक है, यही सेम कंडीशन है किसका, समानुपाती का। ध्यान रहे दोस्तों, अगर आपको समानुपाती का प्रोपोर्शनल का सिंबल हटाना है उसके लिए कांस्टेंट को लाना पड़ता है, और ओम के नियम में जो कांस्टेंट आता है उसका नाम है are, that's means resistance, जिसको हम लोग प्रतिरोध कहते हैं। अब प्रतिरोध क्या है, चालक के प्रतिरोध का, चालक के पदार्थ का गुण है। ठीक है, तो I equal to क्या हो गया, V by R, जहां I हो गया आपका विद्युत धारा, V हो गया आपका विभवांतर, और R क्या हो गया, प्रतिरोध, जो कांस्टेंट है, नियतांक है, चेंज नहीं होता है। तो समझ गए क्या? फिर से सुनिए, कोई एक जर्मन वैज्ञानिक था जॉर्ज साइमन ओम, उन्होंने क्या कहा कि कोई भी चालक के ताप में अगर परिवर्तन ना हो, यदि किसी चालक के ताप में परिवर्तन ना हो, उसने प्रभावित होने वाली विद्युत धारा उनके सिरों के बीच विभवांतर के समानुपाती होता है। यही है दोस्तों आपका ओम का नियम। अगर समझ में आ गया है तो वीडियो को लाइक कर दें, अगर अच्छा लग रहा है कि और अच्छी वीडियो आएगी, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बिल्कुल बजा दें और ऑल पर जाके टिक आउट कर दें। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो, अगर ये समझ में आपको आ गई हो तो इसको आप स्क्रीनशॉट कर सकते हैं। मिलेंगे फिर हम नए वीडियो में। अगर आपको ओम के नियम का प्रूफ चाहिए तो आप comment में आके जरूर लिख दीजिएगा, सर मुझे प्रूफ चाहिए। अगर आपका comment आया मेरा वीडियो आएगा। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, गुड बाय।